Hello friends, welcome to literature with Neha. आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा Robert Browning की एक फेमस पोयम है जिसका नाम है My Last Duchess. इस पोएम को पब्लिश किया गया था 1842 में और ये पोएम एक ड्रामेटिक monologue है। अब बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते अपना आज का टॉपिक। तो पोएम शुरू करने से पहले हम डिस्कस करेंगे एक बैकग्राउंड स्टोरी को। तो सिक्सटीन्थ सेंचुरी की ये बात है, एक ड्यूक है जिसका नाम है ड्यूक ऑफ फेरारा। ड्यूक का मतलब होता है किंग और फेरारा इंग्लैंड का एक किंगडम है। अब ये जो ड्यूक है, कुछ समय पहले ही इसकी वाइफ की डेथ हो गई, मतलब क्वीन की डेथ हो गई, और अब ये दोबारा शादी करना चाहता है। तो इसके पड़ोसी किंगडम का जो किंग है उसके एक बेटी है और वो अपनी बेटी की शादी इस ड्यूक से करवाना चाहता है। तो उसने अपना एक मैसेंजर भेजा है ड्यूक के पास इसे मनाने के लिए। अब एक छोटी सी स्टोरी हम ड्यूक के बारे में भी जान लेते हैं। तो ये जो ड्यूक है, ड्यूक ऑफ फेरारा, इसमें बहुत ईगो है और ये बहुत ही एंग्री पर्सन है। और इसके बारे में केवल एक ही बात अच्छी है और वो ये है कि ये आर्ट लवर है, इसे पेंटिंग्स बहुत पसंद है। तो जब ये मैसेंजर इसके पास आता है तो ये इसे ऊपर छत पर अपनी आर्ट गैलरी में लेकर जाता है अपनी पेंटिंग्स दिखाने के लिए। और वहाँ पर ड्यूक और मैसेंजर के बीच जो जो बातें हुई, इनकी वही बातें और वही कन्वर्सेशन पोएम में मेंशन किया गया है और यहीं से हमारी पोएम की शुरुआत होती है। That's my last duchess painted on the wall. Duchess का मतलब होता है रानी। अब ड्यूक उस मैसेंजर से कहता है कि देखो, दीवार पर जिसकी पेंटिंग बनी हुई है वो मेरी आखिरी रानी है। Looking as if she were alive, जो कि देखने में ऐसी लग रही है जैसे कि अभी भी जिंदा हो। I call that piece a wonder, कि ये पेंटिंग बहुत कमाल की है। मैं इस पेंटिंग को एक वंडर, एक चमत्कार मानता हूँ। Now Phara Penderelf's hands worked busily a day, कि फरा पेंडलॉफ ने पूरे एक दिन बिजीली काम किया तब जाके ये पेंटिंग बनी। मतलब फरा पेंडलॉफ ने ये पेंटिंग बनाने में पूरा एक दिन लिया। एंड देयर शी स्टैंड्स, और अब देखो वो वहाँ खड़ी है। ये पेंटिंग के लिए बोल रहा है और फरा पेंडलॉफ एक पेंटर का नाम है।
Will not please you sit and look at her. अब ड्यूक उस मैसेंजर से कह रहा है कि क्या तुम बैठोगे नहीं, प्लीज़ तुम बैठो और आराम से देखो। I said Farah Pandolf by design, कि फरा पेंडलोफ को मैंने ही कहा था ये पेंटिंग डिज़ाइन करने के लिए। For never read strangers like you that pictured countenance, the depth and passion of its earnest glance. कि तुम्हारे जैसे बहुत से स्ट्रेंजर्स मुझसे ये पूछना चाहते हैं कि फरा पेंडलोफ ने क्वीन के चेहरे के इतने बारीक और इतने गहरे एक्सप्रेशन से इस पेंटिंग में हूबहू कैसे बनाए। But to myself they turned, लेकिन वो मुझे ऐसा कह नहीं पाते। अर्नेस्ट ग्लेंस का मतलब है फेस के एक्सप्रेशन और काउंटेनेंस का मतलब है face. Since none puts by the curtain I have drawn for you but I, कि इस पेंटिंग के आगे ये जो पर्दा लगा हुआ है इसे मेरे अलावा और कोई नहीं हटा सकता, और अब ये मैंने केवल तुम्हारे लिए, केवल तुम्हें पेंटिंग दिखाने के लिए हटाया है। And seemed as they would ask me if they durst how such a glance came there. कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारे जैसे स्ट्रेंजर्स मुझसे पूछना चाहते हैं कि इस पेंटिंग में डचेस के चेहरे पर इतनी चमक आई कहाँ से, लेकिन उनमें ऐसा पूछने की हिम्मत ही नहीं है। So not the first are you to turn and ask thus, कि तुम पहले नहीं हो जो मुझसे ये पूछना चाहते हो। Sir 'twas not her husband's presence only called that spot of joy into the Duchess cheek. कि सर ऐसा मत समझना कि डचेस के गालों पर, उनके चेहरे पर ये जो चमक है ये उनके हस्बैंड की वजह से है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि पेंटिंग बनाते वक्त उसके हस्बैंड उसके पास हों इसलिए वो शर्मा रही हो और उसके चेहरे पर ये चमक आ गई हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Perhaps Farah Pandolf chanced to say her mantle laps over my lady's wrist too much, or paint must never hope to reproduce the faint half flush that dies along her throat. आगे ड्यूक उस मैसेंजर से कहता है कि शायद ऐसा हो सकता है कि फरा पेंडलोफ ने पेंटिंग बनाते वक्त डचेस से कहा हो कि उनके शॉल ने उनकी कलाई को कुछ ज़्यादा ही ढक रखा है, और शायद ये कहा हो कि उनके गले पर ये जो चमक है इसे पेंट से पेंट नहीं किया जा सकता, शायद इसलिए वो ब्लश कर रही हो।
Such stuff was courtesy she thought and cause enough for calling up that spot of joy. कि ऐसी छोटी बातें और इतने छोटे लेवल के कमेंट्स काफ़ी थे उसे खुश करने के लिए। मतलब वो ऐसी थी कि किसी की भी कैसी भी बात पर खुश हो जाती थी। मतलब वो फ़र्क नहीं कर सकती थी कि कौन सी बात पर उसे हंसना है और कौन सी बात पर उसे नहीं हंसना। She had a heart how shall I say, कि उसका दिल ऐसा ही था, मैं कैसे कहूँ, मैं क्या कहूँ। Too soon made glad, too easily impressed, she liked whatever she looked on and her looks went everywhere. वो बहुत जल्दी खुश हो जाती थी, बहुत ईजीली इम्प्रेस हो जाती थी और वो जो भी चीज़ देखती थी वो हर एक चीज़ उसे ईजीली पसंद आ जाती थी। सर ट्वास ऑल वन, कि उसके लिए सब एक समान थे। My favour at her breast, the dropping of the daylight in the west, कि मेरा दिया हुआ हार जिसे वो अपनी ब्रेस्ट पर पहनती थी, अपनी ब्रेस्ट पर सजाती थी, और वेस्ट में डूबता हुआ सूरज, दोनों उसके लिए एक बराबर थे। मतलब उसे ये भी नहीं पता था कि उसे अपने हस्बैंड को बाकी चीज़ों से थोड़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी है। यहाँ पर dropping of the daylight का मतलब है सूर्यास्त, सूरज का डूबना। The bow of cherries some officious fool broke in the orchard for her, the white mule she rode with round the terrace, कि कोई पागल अगर उसे गार्डन से चेरीज तोड़कर ला देता था तो वो इस पर भी खुश हो जाया करती थी, और कोई अगर उसे सफ़ेद खच्चर पर बिठाकर छत की सवारी करा देता तो वो इस पर भी खुश हो जाया करती थी। मतलब वो हर एक छोटी छोटी बात पर खुश होती थी। All and each would draw from her alike the approving speech, और वो सब के लिए एक जैसा ही बोलती थी, सबके लिए एक जैसी ही अप्रूविंग स्पीच देती थी। और ब्लश एटलीस्ट, कि वो सबके लिए एक जैसा बोलती थी और सबके लिए एक जैसी अप्रूविंग स्पीच देती थी, और जिसके लिए वो कुछ नहीं बोलती थी उसके लिए वो थोड़ा सा शर्मा देती थी। She thanked man good but thanked somehow I know not, कि वो सबको थैंक यू बोलती थी, अच्छा है, लेकिन वो ऐसे थैंक यू बोलती थी कि मैं जानता भी नहीं वो ऐसा कैसे कर लेती थी। मतलब जैसा कि मैंने पहले बताया था कि इस ड्यूक में बहुत ईगो है, तो ये जैसा करता था, हर वक्त लोगों को कमांड देता रहता था, तो ये ऐसा ही बिहेवियर अपनी वाइफ से भी एक्सपेक्ट करता था, लेकिन वो ऐसा करती नहीं थी। तो अब ये ड्यूक इस मैसेंजर को क्वीन की सारी गलतियाँ गिनवा रहा है।
As if she ranked my gift of a nine hundred years old name with anybody's gift कि मेरी उसके साथ शादी हुई और मुझसे उसे एक गिफ्ट मिला, मेरे परिवार का 900 साल पुराना नाम उसके नाम के साथ जुड़ा। लेकिन मेरे इस गिफ्ट की तुलना वो किसी के भी ऐसे वैसे गिफ्ट के साथ कर देती थी। Who would stoop to blame this sort of trifling कि उसकी इन बचकानी गलतियों को गिनवाने के लिए अब उसके सामने कौन झुकता? Even had you skill in speech which I have not. अब ड्यूक मैसेंजर से कहता है कि तुम्हारे पास भी वो स्किल है, वो कला है कि तुम उसे समझा सकते थे, लेकिन मुझमें वो कला नहीं है। Quite clear to such an one and say just this or that in you disgust me here you miss or there exceed the mark. कि अगर मैं उससे क्लियर करता और उससे कहता कि तुम्हारा ये डिसगस्ट, तुम्हारी ये गलतियाँ मुझे पसंद नहीं है मिस, और आगे से तुम ऐसा मत करना। And if she let herself be lessoned so nor plainly set her wits to yours forsooth and made excuse. तो शायद वो मेरी बातों से सबक लेती और अपने आप को बदल भी लेती, लेकिन मुझे लगता था कि वो अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए बहाने देगी, इसलिए मैंने उसे नहीं समझाया। Even then would be some stooping and I choose never to stoop. कि उसे समझाना भी तो उसके सामने झुकने जैसा ही था और मैं उसके सामने झुकना नहीं चाहता था। स्टूप का मतलब है झुकना। O sir, she smiled no doubt whenever I passed her, but who passed without much the same smile. कि इसमें कोई शक नहीं है कि जब भी मैं उसके पास से गुजरता था तो वो मुझे देखकर मुस्कुराती थी, लेकिन मेरे अलावा कोई और भी उसके पास से गुजरता था तो वो उसे भी वही सेम स्माइल देती थी। मतलब मेरे लिए कुछ भी अलग नहीं था। This grew I gave commands then all smiles stopped together. और उसका ये बिहेवियर बढ़ता ही जा रहा था जो मुझे बहुत इरिटेट करता था। तो मैंने कमांड्स दी, मतलब मैंने ऑर्डर दिया, और फिर अचानक से उसकी सारी स्माइल्स एक साथ बंद हो गई। There she stands as if alive.
और अब वहाँ उस पेंटिंग में देखो, वो ऐसे खड़ी है जैसे अभी भी ज़िंदा हो। Will not please you rise. अब ड्यूक उस मैसेंजर को कह रहा है कि क्या तुम खड़े नहीं होगे, क्या बैठे ही रहोगे क्या? We will meet the company below then, कि अब हम नीचे चलेंगे और कंपनी के बाकी लोगों से नीचे मिलेंगे। I repeat the count your master's non munificence. अब ड्यूक उस मैसेंजर से कहता है कि मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि काउंट तुम्हारे मास्टर अपनी उदारता के लिए जाने जाते हैं। Is ample warrant that no just pretence of mine for dowry will be disallowed. और इसीलिए मुझे लगता है कि मैंने उनके सामने दहेज को लेकर जो मांगे रखी हैं वो उन्हें डिसअलाउ नहीं करेंगे, मतलब उनके लिए मना नहीं करेंगे। अब इसे दहेज चाहिए इसीलिए ये ऐसा कह रहा है। Though his fair daughter's self as I avowed at starting is my object. लेकिन हालांकि मेरा पहला उद्देश्य यही है कि मुझे केवल उनकी बेटी चाहिए, दहेज नहीं। Nay we will go together down. अब ड्यूक मैसेंजर से कहता है कि नहीं नहीं, हम दोनों साथ नीचे चलेंगे। मतलब पहले इसने मैसेंजर से कहा था कि खड़े हो जाओ नीचे चलेंगे, तो वो अपने आप ही जा रहा होगा। तो अब ड्यूक उसे कह रहा है कि कहाँ चले, नहीं नहीं, हम दोनों साथ नीचे चलेंगे। Sir notice Neptune though taming a sea horse. अब सीढ़ियाँ उतरते उतरते ड्यूक मैसेंजर से कहता है कि सर नेपच्यून के इस स्टैचू को तो नोटिस कीजिए जो कि एक सी हॉर्स पर सवार है। नेपच्यून सी गॉड को कहते हैं। Thought a rarity which Klose of Innsbruck cast in bronze for me, कि ये स्टैचू बहुत रेयर है और केवल मेरे कहने पर क्लोज ऑफ इंसब्रुक ने ब्रॉन्ज का ये स्टैचू बनाया है। अब यहाँ पर आपको मैं एक बात बता दूं कि ये जो नाम है क्लोज ऑफ इंसब्रुक, ये एक इमेजनरी नाम है और पहले जो पेंटर का नाम इसने ड्यूक ने लिया था फरा पेंडलॉफ, वो भी एक इमेजनरी नाम ही था जो कि ड्यूक ने ऐसे ही अपना इम्प्रेशन जमाने के लिए बता दिया। रियलिटी में ऐसे कोई आर्टिस्ट नहीं है। तो इसी के साथ ही हमारी आज की पोयम है My Last Duchess पूरी होती है। उम्मीद है पोयम आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें और एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।